आज हम बनाने जा रहे हैं सिंपल जबर्दस्ती एक लौकी की सब्जी जबर्दस्त बनने वाली है तो इसके लिए हमने लिया है लौकी मिन्स घीया या बॉटल गोड कहा जाता है इसे और उसके बाद में हमें लगने वाला है अनियन और ग्रीन चीज प्याज और हरी मिट जिंजर गारलिक पेस्ट अद्रक लहसुन पेस्ट लगने वाला है उसके बाद में हमें तर्मरीक अनिकी हल्दी लगेंगी रेट चिली पाउडर एनिकी लाल मिट पाउडर मस्टर सीट ट्यूमीन सीट मिंस राई और जीरा लगेंगा और यह कोरियंडर पाउडर है यह कोर इसे बाद में सेसमी सीड में स्टिल लगने वाली है और एक चॉप टमाटो लगने वाला है इसे बनाना बहुत आसान है और यह बहुत ज्यादा टिस्टी रसीपी है तो इसे बनाने से पहले मैं आप से रिक्वेस्ट करना चाहती हूं अगर आपने मेरे चैनल को है निया पैन में ओल भी गरम करने को लग दिया था अब इसमें हम 5 पीय स्पून राई, फटी गीरा मिंस क्यूमिन य σब्क्राइल 3 पूप टीपून डालेंगे और इसमें हमस्टपी तील consomm में देना है प्लटर होँ आप साथ में इसमें हाफ टीस्पून तील डाल देंगे अब इसमें हम प्याज और हरी मिट डाल देते हैं अब इसमें हमें अच्छे से भूलना है जब तब कि हमारी प्याज सॉफ्ट न हो जाए अब इसमें हम ढाल देगे अध्र कलेशन का पेस्ट तो हम एक टी स्पून के गरीव अध्रक लेसुन का पेस्ट जाल रहे है अच्छे से मिट करके ईसे भूनें एक मिनिट टक अब हम अब हम यास पावर कंभी करके अब इसमें डाल देंगे हमारे गरम मसाले ही है तो गरम मसाले में हम सबसे पहले एड़ कर रेड चिली पाउडर हम इसमें डे टेबल स्पून के करीब यूज करेंगे तो आप रेट्सिली पाउडर अपने मुताबी ही डालिए आपके यह जैसा खाते उसकी हिसाब से डालिए मैंने एक टीस्पून के करीब यह गरम मसारा लिया है तो अभी हम इसमें करेंगे और लास्ट में जब हम उतारने का समय होगा अबर सब जी बन जाएंगे तो यह पुरिएंडर पॉडर एक टीस्पून लिया है हमें तर्मरीक आप टीस्पून लिया है इसे अच्छे से मिक्स करके बून लेते हैं अब इसमें थोड़ा तहरा धनिया एट कर दे हैं औ और हमारे कटे वाले टमाटर को हमें सॉप्ट होने जैसे कि अब देख से बिद्रेंट्स अच्छे से गल चुके हैं अच्छे से गल चुके हमारे टमाटर आप इसमें हम डाल देंगे हमारे कसोरी मेथिं हमने 8 that तो इसे हमें हाथ में लेके क्रश्क कर देना है कि मिक्स करेंगे और इसमें हमां डाल देंगे लॉटिक अच्छे से मिक्स करना है इसमें मसालों के साथ में अब हमार लॉकी भी अच्छे से मिक्स हो चुके फेंड अब इसमें डाल देंगे हम स्वात के अनुसार नमा मिक्स करेंगे इसे और मीडियम आठ पर हमें इसे पकने करेंगे अब इसे हम धब देते हैं और अब हम अब हमारे सब्जी को चेक करते हैं और इस बीड़ बीड़ में चेक करते रहें ना इसमें पानी बिल्कुल डालनी की जरूत नहीं है लॉकी में भरपूर पानी की मातर होती है अब रहें पानी की जरूत नहीं है आपको ग्रेवी वाली चाहिए पर आप रूसमें पानी डाल सकते हो थोड़ा सा 1 4 कप के करीब पानी डाल सकते हो अभी हम इसको थोड़ी सूखी डाइब बनाएंगे तो हम अभी इसमें चाहिए पकने देते हैं इसे हम और 10 मिट्रक पकने देंगे ताकि इसका पानी पुरी तरह से सुख जाए धग देते हैं चलिए हम अमरे सब्जी को चेक कर लेते हैं देखें बहुती जबरदस्ती हमारी सब्जी तयार हो गई है काफी अच्छे सी सूख भी चुकी है और अब इसमें हम थाग तीस्पून हमने गरम मसाला पचा के रखाता वो डालते हैं यह बहुत ज़रूरी है फ्रैंस लास्ट मिक क्योंकि इससे हमारी जो खुश्बू ने सब्जियों में ह प्लेट में तैयार होगी हमारी सिंपल लेकिन जबरदस्ती लउकी की सब्जी खाने में बेहर तेस्ट इसे आप ट्राइब कीजिए और मेरे कमेंट बॉक्स में लिक्के बेजिये क्या कैसी लगे तो और आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो की नीचे की लाइक की बटन को प्लिक कीजिए मेरी इस वीडियो रेशीपी को शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्क्राइब करना ना बुले फ्रेंड्स आपको मेरे पिखली वीडियो कैसी लगी प्लीस मुझे सजेस्ट कीजिए और मेरे कमेंड बोक में लिखके भीजिए and once again please please give like and subscribe to my channel and thanks for watching my channel thank you so much